नमस्कार, रागिरी में आपका स्वागत है रागिरी वीकेंड स्पेशल में हम आपके मुलाकात कराते हैं देश के नामचीन विश्विख्यात कलाकारों से आज जिसकलाकार से हम आपके मुलाकात कराने जा रहे हैं उन्हें पूरी दुनिया में कथक का पर्याय माना जाता है जिहां पंडित बिर्जु महराज कुछ समय पहले हमने पंडित बिर्जु महराज जी से इंट्रिव्यू किया था उनके पूरे संगीत सफर को समझा था आज उसी इंट्रिव्यू की कुछ चुनिंदा जल किया पंडित बेरुजु महराज का जो सफर है आज इतना लंबा वो शुरू कैसे हुआ ऐसा है कि मेरी जिन्दगी तो शुरू ही लखनोग से और लखनोग से मैं साड़े तीन चार साल की उम्र का छोटा साथ लोगा तालिम खाने की तालिमों में जो सुनता था मैं आवादें गंगरो की तबले की या वगरा मैं ग्याया है तो तो शुर्णिदगी दिमाग में मैं जब तबलेगी था आट था में चाहता था चाहे कुछ खाता रहूं कुछ भी करूं पर सुनता रहता था और देखता था अखसर वहां से लोटके अम्मा को दिखाता था मैं कि अम्मा मुझे को भी आता है तो मैं गिर पड़ता था क्योंकि बैव सारा चीन चार साल का था तो कहां जब बड़े हो जाना बेटा तब ठीक से नाचना अभी तुम देखो स सुनो खाली तो इस तरह से हमारा समय शुरू का तो भीता उसके बाद लखनौ और बेहत शौक पत पतन का शौक बच्पने से हमारे लखनौ का तो मशूर वह एक खेल था तो अक्टर मैं उसी में फसा रहता था उसके बाद यह हुगा कि बाबू जी की तालीम चाचा जी की मेरे पिता जी अच्छन महाराजी लच्छो महाराजी तो बंबई थे और वो फिल्म के उसमें ज़्यादा इंवाल थे उस वकात तो बाबू हमारे जब किसे को सिखा है तो हम भी बैठ के देखते रहते थे तो मुझे भी बड़ा मज़ा आता था कि हम भी तुला सीख लें तो बाब वे इस वकिसे हाथ पर हिलाना तो शुरू हुआ पर जब मैं करीब पांच छे साल का हुआ तो बाबू हमारे नौकरी करते थे रामपून नवाब के यहाँ और उनके हाँ मैं नाचा हूं करीब छे साल की उमर में नवाब साफ के कोट में बागाएदा और वो मुझे बहुत प्यार करते थे और अक्सर मुझे बुलाते थे बेटे को भी लाना साथ साथ तो अला कि मुझे खराब लगता था रात को नींद खराब होती थी तो मुझे भबहत अममा से को यही कर।ंचा, रात को उठाते हैं यही बहुत रूज्ण अक्तर वात। तो बस इस तरह से वहाना झाय है फिर धिरे दिरे शाष का वह रही हम आ trip झाल का हुआ, पिर गरेहिस से, नौ सान का वहुआू हूँ। साले नौ साथ तब पिता जी की मिरत्तु हो गई है लू लगने से बस यह हुआ पिर गर्दिश के ज़माने शुरू हुए इस्ट्रगल बहुत हुआ और काफी इस्ट्रगल मता हर तरह का पैसे से भी हर तरह से तो अम्मा लेले की बिचारिया में कभी बात वरेली कभी कभी कहां कहां नैपाल तक हम लोग उस जवाने में जब तीन दिन में पैदल चलते थे तो उन जमाने की बात कर रहा हूं वह ले गई थे हैं कि राजा साब कुछ हो जाएं कुछ दे दे हैं माना उस वकल इस वकल ऐसा था कि कहीं भी पचास रुपई भी मिल जाते हैं तो सम तो वहां दो ट्रिशन किये मैंने बजपने में और मैं आप सोबचे ग्यारावार साल की उमर में क्या चुछ हमां करता था काम पर वहां से काम करते करते पर देरे देरे बढ़ा हुआ तो कपीला वातसा इंडिया हमको वहां लखनो गई हो कह लोगे बेटा कुछ कुछ करता तो उन्होंने कहा कि भाई छे महीने के लिए ले जाते हैं अगर कामयाब हो गए तो आगे तो इश्वर की बहुत करपा से हमने क्या किया कि काम शुरू किया तो बहुत सब लोग खुश हो गए बस साले चार साल में हो ही रहा पर भारती काला केंज़ भारती काला केंज़ त तो दिन पर दिन सोच हमारी विचार सब बढ़ते गए और बढ़ते कड़ते अने को कर रचनाए मैंने की और वहां से नाम इश्वर की करपा से बहुत कलकत्ता बॉंबे सब तरफ होने लगा तो कलकत्ते को मैं अकसर कहता था मेरी माँ है केरियर की और पिता मेरे महराष्ट मने बांबे है ऐसे करके पिस जन्दगी शुरू हो गई और आज तक मैं उसी इमानदारी से काम करता हूँ और सिखाता हूँ बच्चों को देश, विदेश, देश के अंदर बहुत से वर्कशॉप करता हूँ बंबई, कलकटा, पत्ना, लखनाओ, दिल्ली बहुत सी जगह ऐसे जिवन चलता जया है और कतक में बहुत से सुधार, यानि कि सौंदर ही क्या है कतक का, उसको मैं खुद जान सका कि कितना खुबसूरत है और हमको और क्या-क्या प्यास करना चाहिए, तो यह चल रहा है प्रणी जी आप 1935-1945 के आसपास की बात कर रहे हैं और उस वक्त तो डांस को ही बहुत बहुत अलग दृष्टी से देखा जाता था बहुत खराब दृष्टी से देखा जाता था बलकि कहना चाहिए, उस माहौल में आपका डांस करना, एक एक पुरुष का डांस करना दर्बार के नर्टक सारी, नबाब साब के आँ, रामपूर नबाब या लखनो के नबाब, दर्बार के ही ये नर्टक रहे हमारे बाबा और सब लोग, तो उस वक्त तो कोई शिकायत थी नहीं, लेकिन आम तोर से जब जिन्दगी शुरू होई, तो सब लोग वाके में कहत लिहाज ये सब सिखाया गया, गुरू के नहीं, तो हमारे हम तो वैसी रहा, फिर यह का कि भगवान कृष्ण भी तो पूरुष थे, और शंकर जी भी पूरुष थे भाई, तो सभी तो पूरुष थे हमारे, तो नर्टक तो सभी रहे हैं, उसके बाद दिक्कत तो हुई, लेकिन फिर लड़किया हमारी सामने आईीं, जब सवराज के बाद, पढ़ी लिखी, सब लोग सीखने लगे, उस वक्त से फिर हम लोग का एक काम शुरू हुआ, और फिर स्कूल बने बहुत से, कॉनफरेंसे शुरू ही बहुत बड़ी बड़ी, और उसमें रंगमंच मिला विश्व में पहला दिया सितार, विलाद कहाँ साब, अमिर कहाँ साब, भीम सेंडे जी, बिसमिल्ला कहाँ साब, ये सब लोग एकदम सामने आ गया है, और इन तमाम लोगों की वज़े से, बहुत बड़ा एक चर्चा, क्लासिकल रच्टो म्यूजिक के लिए, संगीत के ल तपस्या है, रियाज है, मजबुती है. बच्छो को सिखाया, बच्छो को बढ़ाया, और तमाम गुरू बना दी हम लोग ने, एक नहीं तमाम गुरू बना दी है, जो अभी अच्छा-च्छा काम कर रहे हैं. कभी विरप्ति की भावना? नहीं, क्योंकि हमारा संगीत और मुजिक का ऐसा धुन है, कि जिससे हमें किसी की चीज़ के कमी नहीं लगती है, मुझे लगता कि यही सबसे सही है, यही मेरा ध्यान है, इसी में हमारी जंदगी आगे भी खोच चलती रहेगी, क्योंकि मैं अपने आपको एक बहुत पन्दी जी, यह मॉडिस्टी कहां से आती है, यह सहचता कहां से आती है, कि आप अभी भी अपने आपको शिष्य मानते हैं, आप कहते हैं कि मैं शिष्य हूँ, मैं गुरू नहीं हूँ मैं एक मन्थन गुरू ने मिरे दिमाग में दिल में डाल दिया, हर सुभा मेरी जो होती है, एक नई चीज से शुरुआत होती है, और सुछता हूँ शाम को मेरी जो शिष्य आएंगे, उनको आज मैं यह सिखा दूँगा, तो पहले सीखने में ला तो मैं हूँ, मन्थन तो दिमाग दिल करता है, पर शिष्य तो मैं हूँ, मैं पहले मैं सिखता हूँ, फिर मैं उनको सिखाता हूँ, तो यह निरंतर यह लगातार बना हुआ मेरा, इश्र के करपा से बंद नहीं होता है, तो इसलिए मैं शागिरत के रहो अपना आपको ना, कि चीज बनती है, उनकी करपा से फिर मैं याद करता हूँ, पहला शागिरत मैं, उसके बाद सबको बांडता हूँ, पन्दी घर में, घर के बाहर, किसी अभी तक कि आपका जो पूरा अपना जीवन है उसमें, किसी का वो स्नेह का वो भाव जो आँखों में आसू ले आया हूँ, अब वो तो दिख हर दम कहें बिटा दो को चाहे कुछ भी खाने को मिले, जो पहनने को मिले, पर तुम अपने रियास को और अभ्यास को न भूलना, जो तुम्हारे पिता ने सिखाया, चैजा ने सिखाया, फिर हम उसी में लगे रहे, तो कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं हूँ, इसके बाद इश्वर कर पासे, मताब बस में सफर होने के बाद फिर साइकल भी खरीदी, साइकल से हम गाड़ी पे आ गए और अब तो इश्वर कर पासे बहुत कुछ है, गुस्सा आता है पंड़ी आपको कभी कभी क्रोध आया हो, ना मुझी गुस्सा करना आता ही नहीं, बहुत प्य जार से डाटता हूं, बच्छों को अगर डाटना भी तो मुझे सोचना पड़ता है, डाटू कैसे, कथक अभी पंड़ी जिस दिशा में जा रहा है, सही दिशा पर है वो? बिलकुल, बिलकुल, सही जा रहा है क्योंकि मेरे पास कलाश्रम में इस वकत 400 स्टूरेंट हैं, द इसके अलावा मेरे चचा के दो बेटे हैं, राम मोहन, कृष्ण मोहन, वो भी काम कर रहे हैं, और वो भी अच्छा खुद कर रहे हैं, बहुत बनिया कर रहे हैं, इसके अलावा में ने कहा ना कि तमाम गूरू बना दिये, अच्छे अच्छे लोग बना दिये, जिसमें शा चाइनलीज लोगों को भी सिखाया मैंने तो है चावात राख ये वह उस्वहर की कृपास तसे में भरी तसलिक मैंने काम किया एफ आपकी बात पर शेयर आम तरप जो आपकी पीडी के लोग है इसे अलग है अमूमन जब मैं आपके उम्र के लोगों से सवाल जवाब करता हूं तो वो नाराज होते हैं वो कहते हैं उस तरह से सुनने वाले नहीं रहे उस तरह से सिखाने वाले नहीं रहे उस तरह के कलाकार नहीं रहे लेकिन आप कम से कम यह शिकायत नहीं कर रहे हैं आपके लिए ग्लास जो है वो आधा खाली नहीं है बलकि आधा जो है भरा हुआ है देखे एक ही प्रोग्राम की में चर्चा करूंगा इसलिए कि और भी जगह पर ऐसा हुआ है लेकिन श्रीफोर्ट में जाकिल भाई थे मेरे साथ मैं भी था सारा श्रीफोर्ट भरा हुआ दिवालों से लोग चिपके हुए पैसेज में बैठे हुए और बाहर से पांच सो लोग की आवाद आ रही कि स्पीकर लगाईए स्क्रीन लगाईए वन्ना हम तोड़ देंगे दरवादा तो साथ ये जो चाहत है तो अब लोग तो करोनों हैं अ कुछ हम उसकी बात सहलिया है और कॉम पूरे हिंदूस्तान का ठेका लें वह तुम भी जवर्दस्ति सीको जवर्दस्ति कोई ज़रत नहीं है मैं बहुत ठुन के काम किया है सत्यूजीत देरा की खिल्म सत्यूजीत रे की शतरन की खिलाडी उसके अलामा मैं दिल तो पागल में ऐक dance peace थो चुटा सा माधरिक है तो मैंने जा दीओ हिरुए शब्द क्या है पहला सवाल रजा, कैय। चानप है ही नहीं है, sheiro plank का DRAM है, मैंने कoration you are the sheبل summer in निघ्मध निश्वद तो वो हमने लिया फिर इसके अलावा जो भी बिशुरूप में हमें अपने कमल असन का उनका भी गाना महूराधा तेरी तुहे शाम मेरा करके उसके भी राधा शाम आकर मैंने का ची बहुत बढ़िया अच्छा शब्द है और करने वाले कमल असन जी है और बड़े ग्रेट ड कुने हमें डांस मास्टर नहीं समझा महराज समझा तो सबसे बड़ी बात है कि हमें जब महराज समझ के काम करोगे तो मैं करोगा डांस मास्टर तो बहुत सो घूमते हैं वा जिसको कहते हैं कि प्रभू ने और गुरू के आशिरवाद में मुझे जो मेरी बद्धी दी है अपने काम के लिए वो इतनी बड़ी चीज़ देदी है कि ना खतम होने वाली अंतहीन तक जब तक जीवन है तब तक चलता रहेगा तो इसलिए कोई हमें को नहीं है पंड़ी तमाम कलाकार जो हैं वो जो कहते हैं कि कई बार ऐसा उन्हें लगा कि वो कुछ नहीं कर रहे हैं बलकि शायद उपर से कोई शक्ती है वो उनसे करा रही है उनका परफॉर्मेंस उनका उनके हाथ उनके पैर उनकी आँखें उनका दृश्चित सब कुछ जो है वो क मंबई का प्रोग्राम भजन कर रहा था मैं प्रिगवान को जुलाते दे चुप चाप खड़ा हो गया भगवान प्रगट होए मैं रुख गया मुजिशन चूप हो गया और अदियन्स चूप है नहीं उसने रियलाइज कि खतम हो गया नहीं मैंने रियलाइज किया नहीं मुजिशन नहीं बाद महचा नहीं कुछ सेकेंड के बाद समने तालीव जाई मैं भी चूंका अरे यह तो भजल खतम हो गया तो मुजिशन से लेके हम सब लोग एक्तम खोए हुए थे ऐसी कोई भाव ना हुई होगी कोई ऐसा भाव हुआ होगा पंडी जी अगर कुछ बोल कुछ भी जो आपका मन करें आप हमारे दर्शक हैं जो हमारी विबसाइट के जो विजिटर्स हैं जो आते हैं वेबसाइट पर आप जैसे लोगों के इंट्रिव्यू को देखने के लिए सुनने के लिए उनके अगर आप कुछ सुनाना चाहें इनाद ब्रह्म है नाद के ब्रह्म के टूटे हुए चोटे चोटे टुकडे होते हैं जिसमें आवाज होती हैं रोज की भाशा नहीं होती है ना हम है ना तुम हो ना ये है ना वो है ना लेना है ना देना है पर यह बिल्कुल अगर यही इन बोलों से आप श्यो की पूजा करते हैं तो यह महामंद रहें तो यह कहने के माताब है कि उसमें हमें कोई शक नहीं है, मतलब मैं तो शागर्दों का तो भगवान के सामने खड़ो कि दो तुकड़े बोल लो फल वही मिलेगा शांता कारम भुजक्षे नम का, कोई दिर्गोत नहीं है, बोल लगी ऐसा है। पंडी जी बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया, आपने हमें समय दिया।